हे गाइस, मेरा नाम है तन्मय, आप देख रहे हैं Tech Unique. आज जो है हम 1500 या फिर 1600 रुपए के अंडर में जो है दो टी डब्ल्यू एस को यहाँ पे कंपेयर करने वाले हैं, जो कि है यहाँ पे dizo का GoPods D, साथ में हमारे पास यहाँ पे ptron का bassbuds ultima। तो guys let's start the video. जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास दोनों भी टी डब्ल्यू एस रखा हुआ है। अब अगर मैं बात करूँ प्राइसिंग की, तो गाइस यहाँ पे जो dizo का GoPods D है ये मुझे तेरह सौ रुपये का मिल गया था, बट ये जो है अभी आराम से आपको चौदह सौ रुपये तक का मिल जाएगा। बाकी आपको जो है मैं दोनों का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप रीसेंट प्राइस चेक कर सकते हैं। और आपको यहाँ पे ptron का देखने को मिलता है प्राइस, मुझे ये पंद्रह सौ रुपये का पड़ा था और अभी मैं जो देख रहा हूँ यहाँ पे सोलह सौ रुपये का मिल रहा है। बाकी इसका भी लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ रहेगा। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं कंपैरिजन को। सबसे पहले हम बात करेंगे बिल्ड क्वालिटी की। तो गाइस यहाँ पे जो बिल्ड क्वालिटी है dizo GoPods D का पहला हम लोग देख लेंगे। यहाँ पे जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है realme Buds Q से। तो यहाँ पे जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। लिड की क्वालिटी सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा, तो लिड की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। हिंज का क्वालिटी थोड़ा और अच्छा हो सकता था। हिंज जो है काफ़ी दिनों बाद यूज़ करने के बाद जो थोड़ा सा यहाँ पे हिल रहा है। बाकी यार यहाँ पे जो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। थोड़े बहुत स्क्रैचेस आ चुके हैं क्योंकि यार यहाँ पे ये मैट फिनिशिंग दिया गया है। बाकी नीचे की तरफ भी स्क्रैचेस आ चुके हैं मैट फिनिशिंग की वजह से। और वहीं पे अगर मैं बात करूँ ptron की, तो गाइस यहाँ पे ptron में भी आपको मैट फिनिशिंग देखने को मिलती है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे जो है हल्का सा आपको जो है बड़ा देखने को मिलता है ptron का केस। यहाँ पे आपको ptron का ब्रांडिंग देखने को मिलता है सामने की तरफ। और गाइस यहाँ पे भी अगर मैं लिड की बात करूँ तो यहाँ पे जो लिड है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी का दिया गया है, काफ़ी बढ़िया प्लास्टिक, थिक प्लास्टिक यूज़ करा गया है एज़ कंपेयर टू dizo। यहाँ पे जो है आ, आपका हिंज भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, काफ़ी स्टिफ है, बिल्कुल भी यहाँ पे ऐसा नहीं लग रहा है कि ये जो है लूज़ हो जाएगा। बाकी यहाँ पे जो है काफ़ी अच्छी क्वालिटी का हिंज देखने को मिल रहा है। अंदर जो है बर्ड्स की क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। हालांकि दोस्तों बर्ड्स का जो बिल्ड क्वालिटी है वो यहाँ पे ग्लॉसी बिल्ड के साथ आता है, तो वो मुझे थोड़ा सा यहाँ पे ख़राब लगा है क्योंकि यार यहाँ पे अगर मैट फिनिशिंग मिल जाता तो काफ़ी अच्छी बात होती है यहाँ पे, क्योंकि ग्लॉसी फिनिशिंग में काफ़ी जल्दी से जो है स्क्रैचेस आ जाते हैं। तो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी के मामले में मैं dizo को देना चाहूँगा 4.2 आउट ऑफ 5 और गाइस यहाँ पे ptron को मैं देना चाहूँगा 4.3 आउट ऑफ 5। 19-20 का डिफरेंस है, ज़्यादा यहाँ पे डिफरेंस नहीं है बिल्ड क्वालिटी में। आगे बढ़ते हैं कनेक्टिविटी के साथ। यहाँ पे जो है आपको दोनों में ही ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट देखने को मिलता है। यहाँ पे जो है दोनों भी काफ़ी ज़्यादा इंस्टेंटली पेयर हो जाते हैं। हालांकि दोस्तों dizo जो है वो मुझे थोड़ा सा ज़्यादा जल्दी पेयर होता हुआ दिखा है, क्योंकि यार यहाँ पे जो है dizo काफ़ी अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज करा गया है। जैसे ही आप जो है इसके लिड को ओपन करते हैं वैसे ही जो है ये कनेक्ट हो जाता है। और ptron को थोड़ा सा मिली सेकेंड थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है dizo से, बट ये भी जो है अच्छे तरीके से कनेक्ट हो जाता है आपके फ़ोन के साथ। और दोनों में भी जो है मुझे कनेक्टिविटी में कोई भी इशू देखने को नहीं मिला है। वहीं पर अगर मैं बात करूँ लेटेंसी की, तो गाइस यहाँ पे जो है dizo में आपको गेमिंग मोड देखने को मिलता है। गेमिंग मोड को आप डायरेक्टली ऑन कर सकते हैं।
ईयरपॉड से ही। बट गाइज यहाँ पे अगर आपको गेमिंग मोड ऑन करना है तो आपको यहाँ पे रियलमी लिंक का ऐप भी देखने को मिलता है, वहाँ से भी आप जाकर के इसका गेमिंग मोड ऑन कर सकते हैं dizo gopods d का। वहीं पे यार ptron की बात करूँ तो ptron में जो है आपको लो लेटेंसी मोड देखने को मिल रहा है, बट यहाँ पे नहीं पता है कि इसको ऑन कैसे करते हैं, क्योंकि यार यहाँ पे इसमें बॉक्स में जो है मैनुअल देखने को नहीं मिला था, तो इसलिए मुझे नहीं पता कि इसको ऑन कैसे करते हैं। बाकी यार यहाँ पे लेटेंसी जो है वो काफ़ी अच्छी है, गेमर्स लोगों के लिए उतना मैं अच्छा नहीं बोलूँगा, बट बाकी यहाँ पे म्यूजिक के लिए और गाने वगैरह सुनने के लिए काफ़ी ज़्यादा, वीडियो वगैरह देखने के लिए जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। आगे बढ़ते हैं साउंड क्वालिटी के साथ। तो गाइस यहाँ पे जो है साउंड की क्वालिटी की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे सबसे पहले मैं बात करूँगा dizo का। तो गाइस यहाँ पे dizo का जो साउंड क्वालिटी है वो रियलमी बड्स क्यू को यहाँ पे इंप्रूव करके dizo का gopods d बनाया गया है। तो गाइस यहाँ पे जो dizo का gopods d है उसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, बेस की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अगर आप रियलमी लिंक ऐप से बेस बूस्ट मोड को ऑन कर लेते हैं तो आपको जो है बेस काफ़ी अच्छा और बूमी देखने को मिलेगा। हालांकि दोस्तों यहाँ पे बाकी सारी चीज़ें जैसे acoustics, highs, mids and lows काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। ओवरऑल साउंड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया लगी है मुझे। यहाँ पे गेमिंग मोड में ट्रेबल भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है, क्योंकि यार यहाँ पे जो है गेमिंग मोड काफ़ी अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज करा गया और अच्छी तरीके से आपको पता चल जाता है कि कौन से साइड से आपका एनिमी आ रहा है। वहीं पर अगर मैं बात करूँ ptron की, तो गाइस ptron में जो है शार्पनेस थोड़ा सा ज़्यादा कर दिया गया है, शार्पनेस को थोड़ा सा ज़्यादा ओवर कर दिया गया है। बट गाइज यहाँ पे जो बेस है वो भी काफ़ी एडिक्वेट है और यहाँ पे ओवरऑल साउंड क्वालिटी अच्छी है। अगर मैं ओवरऑल साउंड क्वालिटी के मामले में रेटिंग देना चाहूँ तो गाइज यहाँ पे मैं dizo के gopods d को देना चाहूँगा 4.4 आउट ऑफ 5 और गाइज यहाँ पे जो मैं ptron को देना चाहूँगा 4 आउट ऑफ 5। कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की अगर मैं बात करूँ तो गाइज यहाँ पे जो है आपको ptron में ANC देखने को मिलता है, बट गाइज यहाँ पे ptron का जो ANC है वो सिर्फ और सिर्फ काफ़ी छोटे छोटे आवाज़ को ही कैंसिल कर पाता है। जैसे कि यार कोई ट्रैफिक का आवाज़ हो गया, आपकी खिड़की से ट्रैफिक का आवाज़ आ रहा है रास्ते में से, या फिर एसी वगैरह का आवाज़ हो गया तो वो कैंसिल कर देता है। फ़ैन का आवाज़ कैंसिल आउट नहीं कर पाता, टीवी का आवाज़ कैंसिल आउट नहीं कर पाता। अगर आपके सामने कोई बंदा खड़ा होकर बात करेगा तो उसका भी आवाज़ ये जो है कैंसिल आउट नहीं कर पाएगा। इसका ANC इतना ही सक्षम है यहाँ पे इस प्राइस पॉइंट में। बाकी यार यहाँ पे आपको ट्रांसपेरेंसी मोड भी देखने को मिलता है। ट्रांसपेरेंसी मोड कुछ उतना अच्छा काम करता हुआ नहीं दिखता है। बाकी यहाँ पे जो है आपको IPX4 की भी रेटिंग देखने को मिल जाती है। वहीं पे दोस्तों अगर मैं बात करूँ dizo के gopods d की, तो गाइस यहाँ पे आपको एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन देखने को मिलता है। ENC, इसका जो ENC है वो अच्छा वर्क करता है, क्योंकि इसका प्राइस जो है वो तेरह सौ रुपये चौदह सौ रुपये है। तो मैं इसके ENC को काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट करना चाहूँगा, क्योंकि यार यहाँ पे ENC जो है वो ईयरबड से आता है, ईयर टिप से आता है। तो आप जैसे ही इसको पहन लेते हैं तो इसका जो ENC है वो काफ़ी अच्छा वर्क करता है। हालांकि दोस्तों ENC है इसलिए यहाँ पे ज़्यादा कुछ चीज़ें तो कैंसिल आउट नहीं कर पाता, बट ENC होने के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो है जितने साउंड इसको कैंसिल आउट करने चाहिए उतने साउंड यहाँ पे आराम से कैंसिल आउट कर देता है। और यहाँ पे आपको dizo के gopods d में जो है I P x four की भी रेटिंग देखने को मिल जाएगी, तो आप इन दोनों को जो है आराम से यूज़ कर सकते हैं जिम और रनिंग के लिए। एक्स्ट्रा फीचर में यहाँ पे काफ़ी यूनिक फीचर देखने को मिलता है dizo के gopods d में, जो कि है रियलमी लिंक का ऐप। यहाँ पे जो रियलमी लिंक का ऐप है काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है, क्योंकि यार यहाँ पे रियलमी लिंक के ऐप से आप गेमिंग मोड ऑन कर सकते हैं। रियलमी लिंक के ऐप से जो है आप इसका इक्वलाइजर चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आपको रियलमी लिंक ऐप में डायनेमिक मोड देखने को मिलता है, बेस बूस्ट मोड देखने को मिलता है, तो ऐसे कुछ मोड्स आपको यहाँ पे टॉगल करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है रियलमी लिंक के ऐप में। साथ ही साथ जो है यहाँ पे आपको फर्मवेयर अपडेट्स भी देखने को मिलेंगे रियलमी लिंक ऐप में, जो कि यहाँ पे dizo के gopods d को काफ़ी अच्छा जो है इम्प्रूव करने में हेल्प करती है। वहीं पे दोस्तों अगर मैं बात करूँ <clears throat> तो ओवरऑल जो है तो ओवरऑल जो है एक्स्ट्रा फीचर्स के मामले में हल्का सा आगे निकलता हुआ दिखता है dizo का gopods D और रियलमी लिंक के ऐप से। बट गाइज वहीं पे जो है ptron का bassbuds ultima जो है वो भी यहाँ पे पीछे नहीं है। यहाँ पे आपको ANC देखने को मिलता है। ANC जो है प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत ही अच्छे तरीके से वर्क करता है। तो गाइज आपको यहाँ पे चूज करना है कि कौन सा फीचर आपको चाहिए। अगर आपको ANC चाहिए तो आपको यहाँ पे जाना चाहिए ptron के अल्टीमा के साथ, बट अगर आपको रियलमी लिंक का ऐप चाहिए तो गाइज आपको यहाँ पे जाना है dizo के गोपॉड्स के साथ।
एक्स्ट्रा फीचर्स में अगर मैं बात करूँ तो गाइस यहाँ पे ptron में जो है आपको एक छोटा सा डिस्प्ले भी देखने को मिलता है, जो कि आपको इन्फॉर्मेशन देता है यहाँ पे बैटरी के बारे में। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी जो है ये इन्फॉर्मेशन दे रहा है बैटरी का, तो ये भी जो है काफ़ी बढ़िया फीचर लगता है मुझे।
आगे बढ़ते हैं बैटरी लाइफ की तरफ। तो गाइस यहाँ पे जो है दोनों में भी आपको 400 400 mAh की बैटरी देखने को मिलती है। और गाइस यहाँ पे जो है दोनों भी ईयरबड्स में, dizo के भी ईयरबड्स में और गाइस यहाँ पे जो ptron का ईयरबड्स है उसमें भी आपको 40 40 mAh की बैटरी देखने को मिलती है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जो बैटरी की क्वांटिटी है वो डिट्टो सेम है। बट गाइस यहाँ पे ptron ने क्लेम करा है कि आपको जो है 15 घंटे का बैटरी बैकअप देखने को मिलने वाला है। बाकी यार यहाँ पे dizo ने क्लेम करा है कि आपको जो है 20 घंटे का बैटरी बैकअप देखने को मिलने वाला है। और ये जो क्लेम्स है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से वर्क करता है। अगर आप ptron में जो है ANC ऑन करके रखते हैं तो आपको जो है यहाँ पे अराउंड 12 घंटे का आ, जो है बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। वहीं पे अगर आप dizo में जो है यूज़ करते हैं गेमिंग मोड के साथ तो गाइज यहाँ पे आपको आराम से 15 घंटे तक का बैटरी बैकअप मिल जाएगा देखने को। मैंने अपने यूसेज के हिसाब से यहाँ पे आपको बता दिया है। बाकी यार यहाँ पे जो है आपको ptron में देखने को मिल जाता है USB type C का पोर्ट, जैसे कि आप देख सकते हैं ये आपको देखने को मिलता है USB type C का पोर्ट। बट गाइज यहाँ पे आपको जो है dizo के gopods d में देखने को मिलता है माइक्रो USB का पोर्ट। अब गाइज यहाँ पे यार dizo से अगर कोई भी देख रहा है तो गाइज यहाँ पे इस चीज़ को इंप्रूव कर लो यार, USB type C port देना स्टार्ट कर दो। बट गाइज यहाँ पे जो है दोनों को भी चार्ज करने के लिए 1.5 आवर्स का टाइम लग जाता है और ओवरऑल जो है काफ़ी अच्छी लगी है मेरे को दोनों के भी बैटरी लाइफ। माइक्रोफोन की बात कर लेते हैं। यहाँ पे जो है दोनों के भी माइक्रोफोन काफ़ी अच्छी है इस प्राइस पॉइंट में। बट गाइज यहाँ पे आपको जो है मैं माइक्रोफोन का सैंपल देने वाला हूँ, ये रहा आपके सामने दोनों भी ईयरबड का माइक्रोफोन सैंपल।
तो गाइस अभी जो आवाज़ सुनी ये रिकॉर्ड हो रहा है dizo के gopods D से। और गाइस यहाँ पे जो है मैंने एसी ऑन रखा है, इंडोर कंडीशंस पर रिकॉर्ड हो रहा है ताकि आपको यहाँ पे सुनाई दे कि कितना जो है यहाँ पे नॉइज वगैरह कैप्चर करता है एसी का। बाकी यार यहाँ पे जो है आपको मैं फैन ऑन करके भी दिखाने वाला हूँ कि कितना जो है ये नॉइज कैप्चर करता है। तो गाइस अभी जो है मैंने फैन ऑन कर लिया ताकि आपको यहाँ पे सुनाई देगी कितना जो है नॉइज ये कैप्चर करता है फैन का। बाकी जो है मुझे इसका माइक्रोफोन काफी अच्छा लगा है प्राइस के अकॉर्डिंग। यहाँ पे आप सुन करके जज कर सकते हैं कि कैसा आपको जो है नॉइज कैंसिलेशन वगैरह देखने को मिल रहा है इसके माइक्रोफोन में। भी जो आवाज सुनी रिकॉर्ड हो रहा है ptron के टी डब्ल्यू एस से, जो कि है ptron का bassbuds ultima. और गाइस यहाँ पे जो है मैंने एसी ऑन रखा है, तो आप यहाँ पे सुन के जज कर सकते हैं कि कैसा जो है आपको यहाँ पे साउंड क्वालिटी सुनने में आ रहा है माइक्रोफोन में। और मैं जो है इसे इंडोर कंडीशंस में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो ये जो है ये रिकॉर्ड हो रहा है ptron के bassbuds ultima से। बट गाइस अभी जो है मैंने फैन ऑन कर लिया ताकि आपको सुनाई दे कि कितना जो है यहाँ पे नॉइज कैप्चर करता है ये बैकग्राउंड का। और यहाँ पे आप सुन करके जज कर सकते हैं कि कैसा लग रहा है आपको मेरा साउंड क्वालिटी, मैं यहाँ पे कैसे बात कर रहा हूँ वो आपको कैसे सुनाई दे रहा है, वहाँ पे आपको एक जज करके बताना है।
ओवरऑल अगर मैं बात करूँ आपको कौन सा बाई करना चाहिए यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये के अंडर में या फिर सोलह सौ रुपये के अंडर में, इन दोनों के बीच में, तो गाइज यहाँ पे अगर आपको गेमिंग मोड चाहिए, काफ़ी तगड़ा गेमिंग मोड चाहिए जहाँ पे आपको रियलमी लिंक का ऐप का भी सपोर्ट देखने को मिले, जहाँ पे आपको फर्मवेयर अपडेट्स भी मिलते रहे रेगुलरली, और जहाँ पे आपको जो है काफ़ी अच्छा डिज़ाइन वगैरह देखने को मिल जाए, तो यहाँ पे जो है आपको dizo के साथ जाना चाहिए, क्योंकि यार यहाँ पे dizo जो है वो काफ़ी बढ़िया टी डब्ल्यू एस निकल करके आता है। साउंड क्वालिटी भी इसकी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, गेमर्स लोगों के लिए काफ़ी अच्छा निकल करके आता है, क्योंकि यहाँ पे आपको गेमिंग मोड भी देखने को मिलता है। और ओवरऑल जो है अगर मैं बात करना चाहूँ ptron के bassbuds ultima की, तो गाइज यहाँ पे अगर आपको A N C active noise cancellation चाहिए तो गाइज यहाँ पे आपको जाना चाहिए bassbuds के अल्टीमा के साथ, क्योंकि यार यहाँ पे जो है अब ए एन सी काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता हुआ दिखता है इस प्राइस रेंज में। और यहाँ पे भी आपको लो लेटेंसी मोड देखने को मिल जाता है। बट गाइज स्पेशली आप लो लेटेंसी मोड को कैसे ऑन करते हैं वो मुझे नहीं पता चला है। तो बाकी यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं, मुझे जो है ptron का साउंड क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है, बैटरी की क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और ओवरऑल जो है मैं अगर रिकमेंड करना चाहूँ मेरे तरफ से मुझे कौन सा पसंद आया है इन दोनों के बीच में, तो मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा मुझे जो है dizo का gopods d ज़्यादा पसंद आया है एज कंपेयर टू ptron का bassbuds ultima. तो गाइस इतना ही था आज के कंपैरिजन में। अगर आपको ये कंपैरिजन अच्छा लगा तो गाइस नीचे लाइक बटन दबाना मत भूलिएगा और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।